हेलो गाइज, मैं Khushi, welcome to the news talk channel. हर दिन की नई खबरें पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ के साथ बेल आइकन को भी दबा दीजिए, जिसकी वजह से आप और हम साथ में जुड़े रहें और आप तक हम नई नई न्यूज़ पहुंचा पाए। तो चलिए आज की न्यूज़ शुरू करते हैं।
देश का पहला Animal bridge जी हां बन रहा है Delhi-Ncr में, नोएडा में बन रहा है। 144 एकड़ में फैला है। क्या है पूरी खबर जान लेते हैं। आप देख रहे हैं the news talk. जी हां, आपको बता दें कि Animal bridge पर जानवर बिना किसी रुकावट के आवाजाही कर सकेंगे। दिल्ली और नोएडा एनसीआर जिसे कहा जाता है, वहां पर 144 एकड़ की जमीन पर ये ब्रिज बनाने की तैयारी चल रही है। नोएडा सेक्टर 137 के पास इसको विकसित किया जा रहा है। इसके लिए 144 एकड़ में city forest, biodiversity park, औषधि पार्क और wetland भी बनाया जा रहा है। आपको बता दें कि वाइल्ड लाइफ एनिमल की तर्ज पर यूरोपीय देशों की तरह नोएडा में भी इस ब्रिज को बनाने का दावा और योजना पेश की गई है। देश का पहला Animal bridge होगा जिससे वाइल्ड लाइफ एनिमल बिना किसी रुकावट के आवाजाही कर सकेंगे। ये लोगों के लिए बने हाईवे या किसी सड़क मार्ग से पूरी तरह अलग होगा। इस eco zone में नेचुरल वाइडेट को बेहतर बनाया जाएगा। उसमें प्रवासी पक्षियों का आवागमन होगा। इसमें एनसीआर का सबसे खास बात है कि ये इको टूरिस्ट स्पॉट बन जाएगा। इसके अलावा नोएडा प्राधिकरण ने सोमवार को इसके लिए एक मीटिंग की भी बात कह दी है। आपको बता दें कि नोएडा प्राधिकरण के GM Rajiv Tyagi ने बताया कि 144 एकड़ में इस eco zone को तैयार किया जा रहा है। इसमें 12 एकड़ में नेचुरल wetland हैं, जिसमें सफाई अभियान शुरू कर दिए गए हैं और सोमवार से ये काम शुरू हो चुका है। इस wetland के पास एक 25 एकड़ में औषधि पार्क भी होगा, 75 एकड़ में बायोडाइवर्सिटी व 32 एकड़ में ग्रीन बेल्ट भी होगी। नेशनल पार्क की तरह किया जाएगा इसे विकसित। यहाँ पर जंगली जानवरों को नहीं रखा जाएगा, लेकिन इसे किसी eco zone की तरह तैयार किया जाएगा। इसमें विभिन्न प्रजातियों की तितलियां, मछलियों, पक्षियों के प्राकृतिक आवास की विकसित करने की योजना भी है। इसमें black ibis, black headed ibis, black winged stilt जैसी बर्ड्स को लाकर रखा जा सकता है। Animal bridge के पास होगी वाटर बॉडी। आपको बता दें ग्रीन बेल्ट और नेचुरल wetland को आपस में जोड़ने के लिए Animal bridge के पास एक वाटर बॉडी बनाने की योजना भी है, ताकि जंगली पशु पक्षी यहाँ आएँ और वाटर बॉडी में पानी पीकर चले जाएं। इन थोड़ी दूर एक सर्विस रोड बनाई जाएगी, जिसके ज़रिए आम लोग इन प्राकृतिक खूबसूरत पशु पक्षियों को आते जाते देख सकेंगे। तो कैसी लगी ये जानकारी कमेंट करके ज़रूर बताएं।